वेल गाइस, ये बात हम सबको पता है कि जब जब Axis Bank अपने credit card को लाइफ टाइम के लिए फ्री कर देता है तब तब भाई Axis Bank के credit card बहुत ज्यादा मात्रा में अप्रूव होने लगते हैं। तो भाई चलो आज की इस वीडियो के अंदर हम Axis Bank का Neo Credit Card apply करने वाले हैं। मैं आपको पूरा प्रोसेस इसी वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूं और बताऊंगा कि कैसे फ्यू मिनट्स के अंदर आप इस credit card का अप्रूवल ले सकते हो। तो फिर चलो कार्यक्रम फटाफट स्टार्ट करते हैं। लेकिन भाई देखो, कार्ड को अप्लाई करने से पहले अपना थोड़ा सा टाइम निकाल के इस कार्ड के बेनिफिट को भी सुन लेना, क्योंकि आप इस कार्ड के थ्रू जोमेटो पे अट्ठाईस सौ अस्सी रुपए और बुक माई शो पे बारह सौ रुपए तक का डिस्काउंट ले सकते हो। और भी इसके थोड़े बहुत बेनिफिट है, वो मैं आपको एक बार क्लियर कर देता हूं ताकि भाई इस कार्ड का आप मैक्सिमम से मैक्सिमम यूज कर सको। तो दोस्तों इस कार्ड का सबसे पहला बेनिफिट यह है कि कार्ड इशू होने के तीस दिनों के अंदर अंदर अगर आप इस कार्ड के थ्रू कुछ भी यूटिलिटी बिल पेमेंट करते हो तो यहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट तक का कैशबैक मिल जाएगा और ये कैशबैक आपका मैक्सिमम तीन सौ रुपए तक का जा सकता है। अगर एग्जांपल के लिए मेरा बिल चार सौ रुपए तक का था तो मेरे को तीन सौ रुपए तो भाई वापस कैशबैक मिल जाएंगे। दूसरा ऑफर ये है, अगर आप इस कार्ड का यूज करके जोमेटो पे मिनिमम दो सौ रुपए का अगर ऑर्डर करते हो तो यहाँ पे आपको चालीस परसेंट तक का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा और ये मैक्सिमम डिस्काउंट आपका एक सौ बीस रुपए तक जा सकता है और ये डिस्काउंट आप एक महीने में दो बार ले सकते हो। और तीसरा बेनिफिट इससे भी खतरनाक है, अगर आप इस कार्ड का यूज करके अमेजॉन पे पर यूटिलिटी बिल पेमेंट करते हो तो यहाँ पे आपको बिल पेमेंट पे पांच परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा और ये डिस्काउंट आपका मैक्सिमम डेढ़ सौ रुपए तक जाता है और ये डिस्काउंट आप महीने में एक बार ले सकते हो। लेकिन भाई देखो, इनका ना एक पावर टेन करके भी आता है, यानी कि आपको हर एक चीज पे मैं आपको बता देता हूं, जैसे कि ब्लिंकिट, मिंत्रा और बुक माई शो पे आपको दस परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। लेकिन इनकी मैं कंडीशन बता देता हूं। यहां पे आप देख सकते हो ब्लिंकिट पे आपका मिनिमम ऑर्डर साढ़े सात सौ रुपए का होना चाहिए, तो यहां पे आपको ढाई सौ रुपए तक का डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। उसके बाद मिंत्रा पे आपका मिनिमम परचेज वैल्यू पांच सौ रुपए की होनी चाहिए और बुक माई शो के हर एक परचेज पे आपको फ्लैट दस परसेंट का डिस्काउंट दिया जाएगा और ये मैक्सिमम डिस्काउंट आपका सौ रुपए तक जाता है। और भाई देखो, Axis Bank ना इंडिया के अंदर बहुत सारे पार्टनर रेस्टोरेंट हैं, तो वहां पे भी आपको इस कार्ड के थ्रू अप टू पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट देखने को मिल जाता है। तो भी चलो अभी हम फटाफट इस कार्ड को अप्लाई भी करके देख लेते हैं। तो दोस्तों कार्ड अप्लाई का डायरेक्ट लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। यहां पे आप देख सकते हो, सबसे पहले आपको बताना है कि क्या आप Axis Bank के ऑलरेडी कस्टमर हो या फिर नहीं हो। देखो भाई, अगर आप येस पे टिक करते हो आपको सिंपली मोबाइल नंबर या फिर कस्टमर आईडी डाल के लॉगिन कर लेना है। और इसका सबसे बड़ा फायदा यह है कि आपसे ना तो वीडियो केवाईसी की जाएगी और भी ऐसे बहुत सारे डॉक्यूमेंटेशन के प्रोसेस होते हैं वो सारे स्किप हो जाएंगे और आपको डायरेक्टली कार्ड इशू करके दे दिया जाएगा अगर आप एलिजिबल हुए तो। उसके बाद अगर आप नो पे क्लिक करते हो तो भाई आपको अपनी सारी पर्सनल डिटेल डालनी पड़ेगी। मैं भी सिंपली नो पे क्लिक करता हूं क्योंकि भाई मेरे को पता है बहुत से लोग नहीं होंगे कस्टमर। यहाँ पे सबसे पहले आपको अपना phone number, PAN card number, pin code, annual income और कैप्चा फिल करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपको दो चीजें ध्यान रखनी है। सबसे पहले तो पिन कोड आपको वही डालना है जो कि आपके आधार कार्ड के अंदर है, वरना कार्ड आपका रिजेक्ट होने वाला है। और अपनी एनुअल इनकम दो लाख से अबव डालना। दो लाख क्या, मैं तो कह रहा हूं भाई ढाई लाख या फिर तीन लाख के बीच में डालना, क्योंकि अगर आपने दो लाख से कम डाली अपनी एनुअल इनकम तो भाई यहां पे आपका कार्ड जो है वो दोबारा से रिजेक्ट हो जाएगा। तो सारी चीजें फिल करने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहां पे आप देख सकते हो आपको अपना यहाँ पे कंप्लीट नाम डालना है और नाम आपके आधार कार्ड के अकॉर्डिंग होना चाहिए। उसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। उसके बाद टाइटल में चूज कर लेना मिस्टर मिसिस जो भी लगाते हो। उसके बाद आपको जेंडर बता देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो आप अपने कार्ड के ऊपर जो भी नाम चाहते हो वो डिजायर नेम आपको यहाँ पे टाइप कर देना है। उसके बाद आपको अपना मदर नेम या फिर फादर या फिर स्पाउस नेम दोनों चीजें डाल के प्रोसीड करना है। उसके बाद आपको अपना मैरिटल स्टेटस भी डालना पड़ेगा कि आप सिंगल हो या फिर मैरिड हो। अभी देखो ये सारी डिटेल आप जैसी फिल करते हो आपके पास यहाँ पे दो तरह के एड्रेस आएंगे। सबसे पहला हमारा रेजिडेंशियल एड्रेस और दूसरा हमारा ऑफिस एड्रेस। हमें ये दोनों ही एड्रेस फिल करने पड़ेंगे। सबसे पहले रेजिडेंशियल एड्रेस में देख लेते हैं हम, एड्रेस लाइन वन टू थ्री, उसके बाद अपना रेजिडेंशियल लैंडमार्क, उसके बाद आपको पिन कोड डाल देना है, स्टेट चूज करके सिटी चूज कर लेना और उसके बाद आपको अपना एड्रेस अपडेट कर देना है। और रेजिडेंशियल एड्रेस फिल करने के बाद यहाँ पे आपको अपना ऑफिस एड्रेस भी डालना पड़ेगा, जैसे कि ऑफिस लाइन वन टू थ्री, उसके बाद लैंडमार्क, पिन कोड, स्टेट और सिटी चूज करके प्रोसीड कर देना इसको भी। उसके बाद ये पूछ रहा है कि जो आपका कार्ड है वो आप कहाँ पे रिसीव करना चाहते हो, रेजिडेंशियल एड्रेस पे या फिर अपने ऑफिस एड्रेस पे। तो भाई हम रेजिडेंशियल ही चूज कर लेते हैं। उसके बाद आपको अपनी मेल आईडी डाल के टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है। उसके बाद सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब इस वाले पेज पे आप देख सकते हो आपको अपना नेचर ऑफ एम्प्लॉयमेंट बताना पड़ेगा कि आप सैलरीड पर्सन हो या फिर सेल्फ एम्प्लॉयड पर्सन हो। यहाँ पे भाई मैं आपको थोड़ी बहुत टिप्स शेयर कर दूंगा। सबसे पहले हम देखते हैं सैलरीड पर्सन के केस में। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको सबसे पहले तो भाई एनुअल इनकम मैंने बता दी ढाई से तीन लाख के बीच में डालनी है। उसके बाद आपको अपना एम्प्लॉयमेंट सेक्टर चूज कर लेना है, प्राइवेट, पब्लिक, गवर्नमेंट वगैरह बहुत सारे सेक्टर आ जाएंगे, इनमें से कोई सा भी एक चूज कर लेना आप जिस भी सेक्टर के अंदर आप काम करते हो। उसके बाद आपको अपना ऑक्यूपेशन कोड यहाँ पे ऑलरेडी फिल होगा, आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। सोर्स ऑफ फंड आप चूज कर लेना। उसके बाद टाइप ऑफ इंडस्ट्री बता देना, कंपनी का आपको नाम बता देना है जिस भी कंपनी के अंदर आप काम करते हो, और आप अपने काम को कितने सालों से कर रहे हो वो बताना है, और आपको उस काम का कितने साल का एक्सपीरियंस है, ये सारी डिटेल आपको फिल करके नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड चूज करते हो तो भाई देखो सैलरी से ना सेल्फ एम्प्लॉयड की सैलरी या फिर इनकम आप हमेशा ज्यादा रखने की कोशिश करना। ऑक्यूपेशन कोड ऑलरेडी फिल होगा, सोर्स ऑफ फंड बता देना है आपको, बिजनेस इनकम जैसे कि मैंने डाल दिया। उसके बाद नेचर ऑफ बिजनेस बता देना, कंपनी का नाम बता देना, जो भी कंपनी आप रन कर रहे हो या फिर जिस भी कंपनी के लिए आप काम करते हो। उसके बाद ऑनरशिप टाइप बता देना, आपकी है, किसी दूसरे के साथ मिलकर कर रहे हो या फिर वो कोई प्राइवेट कंपनी है। उसके बाद आपको नंबर ऑफ ईयर बता देने कितने साल से आप अपने बिजनेस के अंदर हो। ये सारी चीजें फिल करने के बाद आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो भाई हमारी एलिजिबिलिटी के हिसाब से हमें यहाँ पे बहुत सारे कार्ड ऑफर किए जा रहे हैं। सबसे पहला आ जाता है हमारे पास नियो क्रेडिट कार्ड, जो कि हम अप्लाई कर रहे हैं। आप यहाँ पे साफ साफ देख सकते हो joining fees जीरो और annual fees जीरो है, और यहाँ पे एपीआर जो है वो बावन पॉइंट छियासी परसेंट है। अब यार देखो एपीआर में आप ज्यादा कंफ्यूज मत होना, एपीआर का मतलब होता है एनुअल परसेंटेज रेट, यानी कि आपके क्रेडिट कार्ड के ऊपर टोटली एपीआर यहाँ पे बावन परसेंट का है। तो भाई ज्यादा आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे कुछ बेनिफिट भी हैं, अगर आप चाहो तो पढ़ सकते हो, वरना भाई मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिए। उसके बाद आपके पास और भी क्रेडिट कार्ड के ऑप्शन आएंगे, जैसे कि हमारे पास यहाँ पे माइजोन का आ रहा है, उसके बाद फ्लिपकार्ट का भी है। तो भाई देखो आप अपनी मर्जी के हिसाब से कोई सा भी कार्ड अप्लाई कर सकते हो, लेकिन भाई अगर आप मेरी मानो तो ये वाला कार्ड आपको लाइफ टाइम फ्री मिल रहा है। सबसे पहले तो इसको ग्रैब करो।
यहाँ पे आप देख सकते हो, सिंपली आपको नेक्स्ट बटन पे क्लिक कर देना है। अब आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको यहाँ पे एंटर करना पड़ेगा। जो उनकी टर्म एंड कंडीशन है उसको एक्सेप्ट कर लेना। अब यार देखो यहाँ पे दो टर्म एंड कंडीशन है, सबसे पहले तो आपको एक्सेप्ट करनी पड़ेगी, दूसरी वाली हमारी ऑप्शनल है, उसको आप चाहो तो अनसिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद रेफरल कोड वगैरह में आपको कुछ भी डालने की जरूरत नहीं है, सिंपली आपको सबमिट कर देना है। और जैसे ही आप सबमिट करते हो आपको यहाँ पे एक रेफरेंस आईडी दे दी जाती है और आपको मिनिमम आधे से एक घंटे का वेट करना है। आपको इसी के बीच पता चल जाएगा कि आपका ये वाला कार्ड अप्रूव हुआ है या फिर नहीं हुआ। और भाई अगर अप्रूव मतलब आधे से एक घंटे के अंदर नहीं आता हूं तो यहाँ पे आपको मैक्सिमम एक से दो दिन का भी वेट करना पड़ सकता है। तो भाई आपकी एलिजिबिलिटी के हिसाब से टाइमिंग डिसाइड होती है, तो थोड़ा सा वेट कर लेना। अगर आपका कार्ड मान के चलते कि अप्रूव हो गया तो यहाँ पे आपके पास दो से तीन तरह से केवाईसी करी जा सकती है। सबसे पहले तो भाई पहली सिचुएशन के अंदर मान के चलते कि अगर आपका सिविल बहुत ही ज़्यादा तगड़ा है तो वहाँ पे कोई भी केवाईसी वगैरह की जरूरत नहीं होगी। सिंपली वीडियो कॉल के थ्रू आपकी फुल केवाईसी कंप्लीट कर दी जाएगी और जो कार्ड है वो पांच से सात दिनों के अंदर आपके घर पे डिलीवर कर दिया जाएगा। और दूसरी सिचुएशन के अंदर मान के चलते कि अगर आप एलिजिबल ना हुए तो भाई यहाँ पे फिजिकल केवाईसी का भी सिस्टम बैठ सकता है। एक एजेंट आपके घर पे आएगा, वो आपके डॉक्यूमेंट वगैरह या फिर जो भी केवाईसी वगैरह है वो करके जाएगा और उसके बाद आपको पांच से सात दिनों के अंदर पता चलेगा कि आपका कार्ड अप्रूव हुआ या फिर नहीं हुआ। तो भाई इतना था आज की इस वीडियो के अंदर। और भाई एक बार आप कमेंट करके जरूर बताना कि क्या आपका ये वाला कार्ड अप्रूव हुआ या फिर नहीं हुआ। मिलते हैं अपनी अगली किसी वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद।